अगर आप भी अचार के लिए मम्मी, दादी, नानी पर डिपेंडेंट हैं तो अब उनके काम को भी ना थोड़ा सा हल्का करें और ट्राई करें ये सबसे आसान No Fail No Cook मीठे अचार की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिगनर्स फ्रेंडली रेसिपी है, सिर्फ पाँच मिनट का काम है और इसे आप एक से दो साल तक मज़े से एंजॉय कर सकते हैं। आइए बनाते हैं aamkachunda. अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। मैंने यहाँ पर ना दो आम ले लिए हैं, ये वज़न में करीब छः से सात सौ ग्राम है। मैंने ना इनको अच्छे से धो लिया था। धोकर हम इसे ना या तो धूप में रख दें दस पंद्रह मिनट के लिए या फिर अच्छे से पोंछ लें, पानी इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और फिर हम इसे छील लेंगे। छील करना हमें इसे कद्दूकस करना है, तो जो कद्दूकस का मीडियम वाला साइड होता है ना, उससे हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं कद्दूकस करेंगे, नहीं तो फिर ना इसको पकने में टाइम लग जाएगा। तो मैंने ये दोनों kairi कद्दूकस कर ली है। गुठली को तो हम फेंक देंगे और इसे ना मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसमें एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ नमक और एक छोटा चम्मच ही डाला है हल्दी का पाउडर। अब ना एकदम सूखे और साफ हाथ से हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ग्लव्स भी पहन सकते हैं, लेकिन ना ये स्पून से नहीं मिक्स होगा। इसे ना हमें ऐसे स्क्वीज़ करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो नमक और हल्दी अच्छे से लग गए हैं इस पर। अब मैंने ना यहाँ पर पिसी हुई चीनी ले ली है। तो जितनी क्वांटिटी हमारी kairi की थी ना, बस हम उतने ही वज़न से चीनी भी ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 600 ग्राम kairi थी तो 600 ग्राम चीनी ले ली है। पीस के ले लेंगे तो थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब मैं थोड़ी थोड़ी चीनी डाल रही हूँ और इसको हम मिक्स करते जाएंगे। अगर हम चीनी को पीस कर नहीं लेंगे ना तो फिर उसको गलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो कोशिश करें कि चीनी का पाउडर ही यूज़ करें। मैं ना इसको हाथों से ही मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें भी ग्लव्स पहन सकते हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि माँ के हाथ का स्वाद, तो बस ये हाथों का स्वाद ही है। तो ये देखिए चीनी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। ये बहुत ज़रूरी है, अच्छे से चीनी को मिक्स कर दें। और ये देखिए अभी ना एकदम पतला है, ये एकदम वाटरी सा लग रहा है ना। अब धीरे धीरे ना जैसे जैसे ये पकेगा ना एकदम गाढ़ा हो जाएगा। बस यही करना है हमें। तो मैंने यहाँ पर ना एक मलमल का कपड़ा ले लिया है, कोई भी सूती कपड़ा ले लें पतला, और फिर ना उसको हम इस पर बांध देंगे और फिर हमें इसे धूप दिखाना है। तो कम से कम ना दस दिन तो लग ही जाते हैं। और अगर हो सके तो आप जैसे इसको तीन चार घंटे अच्छी सी कड़क धूप लगा लें, उसके बाद आप इसको अंदर रख सकते हैं घर में। फिर आप रोज़ इसी तरह से इसको धूप लगाएं। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको रख कर ही छोड़ दें, कोई टेंशन नहीं है। इस जैसे जैसे ये धूप लगेगी ना उसमें एकदम थिक हो जाएगी चाशनी हमारी और kairi एकदम फूल जाएगी। ये देखिए मुझे ना दस से ग्यारह दिन हो गए थे इसको पकाते हुए और आप देख सकते हैं ना एकदम चाशनी भी गाढ़ी हो गई है, एकदम थिक सी है, जैसे ना एक तार की चाशनी होती है ना वैसी। लेकिन ये वैसे ना एकदम तार नहीं बन रहा है, लेकिन अच्छी खासी चिपचिपी सी हो गई है। और kairi भी ना हमारी एकदम अच्छे से ना जो लच्छे थे ना वो फूल कर ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो हमारा अचार एकदम रेडी है।
ये देखिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है, एकदम जैसे जैम होता है ना उस तरह से लग रहा है ये। अब हम इसमें ना कुछ मसाले वगैरह ऐड करेंगे ताकि इसका टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाए। और मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं, आपके घर में जैसा जिसको पसंद हो ना उस तरह से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कोई इसका हार्ड एंड फास्ट नहीं है। अब मैंने यहाँ पर ना दो छोटे चम्मच ले लिए हैं कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, तीखा बहुत नहीं होता है। अब इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट के लिए मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है। और मुझे ना दरदरी कुटी हुई सौंफ का फ्लेवर बहुत पसंद है इसमें, तो मैंने एक छोटा चम्मच वो भी डाल दी है। एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है, आप चाहें तो भुने जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। और आपके घर में आपको जैसे भी फ्लेवर्स पसंद हो ना आप इसको इंजॉय कर सकते हैं उस तरह से। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसे एक से दो घंटे फिर से इसी बोल में रहने दें और फिर उसके बाद आप इसको बॉटल में भर कर रख सकते हैं और आराम से आप इसे साल, दो साल, तीन साल भी इंजॉय कर सकते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। मैंने इसे अभी टेस्ट किया तो मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था, मैंने हल्का सा ना काला नमक ऐड कर दिया है। तो आप भी एक बार टेस्ट कर लें इसको। और एकदम सूखी और साफ़ बॉटल में ही इसे हमें भरना है। हो सके तो ना बॉटल को भी ना थोड़ी देर के लिए धूप दिखा दें, तो उससे ना इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाएगी। और जब भी इसको निकालेंगे ना बॉटल में से तो आप एकदम सूखी हो और साफ़ चम्मच से निकालें। और एक बहुत ही ज़रूरी बात कि achar को ना अच्छे से हमें पकाना है, तो इसमें अगर एक दो दिन एक्स्ट्रा भी लग रहे हैं ना तो प्लीज़ आप उसमें वो उतना टाइम स्पेंड करें, क्योंकि अगर कम अच्छे से पका होगा ना achar हमारा, अगर चाशनी बहुत गीली होगी, मॉइस्चर ज़्यादा होगा, तो फिर ये achar ख़राब हो सकता है। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर पसंद आई हो ना तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye.